प्लासी के लड़ाई में अंग्रेजों के जीत से भारत में ब्रिटिश शासन की नीफ पढ़ गई इस जीत में सेनापती मीर जाफर की बड़ी महत्वपून भूमिका थी जिसने अपने मालिक सिराजुदौला के साथ विश्वास खात किया था अंग्रेजों ने मीर जाफर को बंगाल का नवाब बना दिया और मुर्शिदाबाद में सिराजुदौला के तख्त पर वो बड़ी शान से बैच गया इसके बदले मीर जाफर ने कमपनी को 24 परगने की जागिरदारी सौप दी लेकिन मीर जाफर अपनी गद्धी पर एक दिन भी चैन से न बैच सका वो एक कमजोर आयोग्य और ना समझ शासक सिद्ध हुआ वो अंग्रेजों के हाथों की कठपुतली बन कर रह गया क्लाइव की इच्छा के खिलाफ वो कोई काम नहीं कर सकता था अंग्रेजों की बढ़ती हुई जात्तियों से तंग आकर मीर जाफर ने अपने नौजवान दामाद मीर कासिम को कलकत्ते भेजा ताकि वो अंग्रेजों से बाच्चीत करे और उनका दबाव कुछ कम हो जाए लेकिन अंग्रेजों ने नई चाल जली और मीर कासिम को अपनी और मिला लिया ये तै किया गया कि मीर कासिम को वजीर बना कर उसे तमाम अधिकार दे दिये जाएं और मीर जाफर को खर्च के लिए कुछ रकम बतौर पेंशन दे दी जाएं बीस अक्टूबर 1760 को सूरज निकलने से पहले मीर जाफर का महल अंग्रेजों की फौजों ने खेड लिया मीर जाफर को जब अंग्रेजों की नई चाल का पता चला तो वो किस तरह परेशान हुआ इसका एक चित्र अंग्रेज इतिहासकार कर्नल मालसन के शब्दों में उस सुभा को बुढ़े नवाब को उस दिन की अवश्य याद होगी जब उसने प्लासी के मैदान में अंग्रेजों का साथ दिया था और अपने मालिक तथा रिष्टेदार सिराजु दौला के साथ विश्वाजगात किया था मिर जाफर अवश्य इस समय सोचता होगा कि यदि प्लासी में मैं अपने उस बालक रिष्टेदार के साथ वफादार रहा होता जिसने अत्यंत हसरत भरे शब्दों में मुझसे अपनी पगड़ी की लाज रखने की प्रार्थना की थी तो मेरी हालत कितनी अच्छी होती जिस सत्ता को मैंने इतने नीच और खलत तरीके से प्राप्त किया था उससे मुझे क्या फाइदा पहुँचा वे लोग जिनके हाथ मैंने अपना मुल्क बेचा था आज वे मुझे डरा रहे हैं जो गुस्ताख विदेशी प्लासी से अब तक मुझे पर हुक्म चलाते रहे और जो अब मुझे गद्दी से उतारने की धमकी दे रहे हैं यदि प्लासी में मैंने उनके नाश की वज़े बनने का यश्च प्राप्त कर लिया होता तो इस समय मेरे हाथों में असली हुकुमत होती मेरा नाम इज़त से लिया जाता और मेरा मुल्क बच गया होता आखिर मीर जाफर को अंग्रेजों के सामने घुचने टिकने पड़े और अंग्रेजों की नीव और मस्बूत होने लगी उन्होंने मीर कासिम से बंगाल के तीन जिले और लिलिये साथ ही तीन करोड रुपे का सोना आधि वसूल किया सन 1769 में दिल्ली की गद्दी पर मुगल बाश्शा शाह आलम बैठा अंग्रेजों ने अपनी चालों से शाह आलम को अपनी ओर मिलाने की कोशिश शुरू कर दे उस समय सारे भारत पर अपनी हुकूमत जमा लेने के लिए अफगानों, मराठों और अंग्रेजों के बीच तिकोना संघर्ष शुरू हो चुका था देश को विदेशी सत्ता के चंगुल से बचाने का उस समय एक ही उपाय था कि सभी देशवासी किसी एक शक्ती के नित्रत्व में संघठित हो जाते वो शक्ती थी मुगल समराठ किन्तु इसी बीच यानि 6 जनवरी 1761 को पानी पत के मैदान में अफगानिस्तान के शासक एहमद शा अबदाली और मराठों की सेना के बीच घमासान युद्ध हुआ मराठे तो हार गए पर अबदाली को भी जीत के बावजूद काफी नुकसान उठाना पड़ा वो अफगानिस्तान लोट गया और इधर मराठे कमजोर हो गए बच रहे केवल अंग्रेज जिन्होंने अपना प्रभाव पढ़ाना शुरू कर दिया मुगल बाश्शा शाह आलम को 26 लाख रुपया देने का वादा करके इस बात के लिए मजबूर किया गया कि वो बंगाल बिहार और उडिसा की दीवानी इस्ट इंडिया कमपनी को सौप दें मजबूर होकर शाह आलम ने अंग्रेजों को बंगाल बिहार और उडिसा की दीवानी सौप दी जिसका मतलब ये था कि माल गुजारी वसूल करने और दीवानी के मामले निप्टाने का अधिकार अंग्रेजों को मिल गया सन 1765 से 1772 तक बंगाल में अंग्रेजों का ये शासन इतना भयानक था कि उसने बंगाल को चूस कर कंकाल बना दिया सारे बंगाल में तबाही गरीबी भुकमरी और अकाल पहल गए चारों और मौत नजर आने लगी सन 1772 में वारन हेस्टिंग्स कंपनी का गवर्नर बन कर कलकत्ता आया इतिहासकार कहते हैं कि क्लाइव ने देश में अंग्रेजी राज की जो बुनियाद रखी थी वारन हेस्टिंग्स ने उसे और भी पक्का किया उसके सामने एक ही बात थी चाहे इमांदारी से हो या बेइमानी से जैसे भी हो जल्दी से जल्दी भारत की अधिक से अधिक दौलत को इंग्लिन भेश दिया जाए अब आईए महराष्ट की ओर चले इस्ट इंडिया कंपनी की बढ़ती हुई ताकत और सत्ता के लिए मराठों की ताकत आँख का काटा बनी हुई थी इसलिए अंग्रेजों ने एक चाल खेली उस समय पेश्वा की गद्दी पर रघुनात राव बैठा हुआ था क्योंकि गद्दी का असली मालिक उसका भतीजा नारायन राव अभी नाबालिख था अंग्रेजों ने रघुनात राव को युद्ध का जूठा भय दिखा कर अपनी योर मिला लिया इस तरह मराठा दर्बार में उनका आना जाना शुरू हो गया किन्तु पेश्वा के दर्बार में उन दिनों एक बहुत दूर दर्शी और चतुर व्यक्ति मौजूद था जो अंग्रेजों की सारी चालों को समझ रहा था वो व्यक्ति था नाना फड़ नवीस वो समझ रहा था कि रागोबा मराठा सामराज्य की नीव कमजोर कर रहा है पर रागोबा ने उसकी बात नहीं मानी 30 अगस्त 1770 को रागोबा ने पेशवार नारायम राव की हद्या करवा दी इस साजिश में अंग्रेजों का पूरा पूरा हाथ था रागोबा अंग्रेजों की हाथ की कटपुतली बन चुका था नाना फड़नवीस ने मराठा राज्य को अंग्रेजों के चंगुल से बचाने की भरसिक कोशिश की इतिहास कर कहते हैं कि नाना फड़नवीस ने करनाटक के वीर हैदर अली से मिलकर जिस तरह अंग्रेजों की चालों को नाकाम करने की कोशिश की थी उसमें अगर उसे सफलता मिल जाती तो उस समय देश से विदेशी सत्ता का अंत हो गया होता किन्तु अपने ही लोगों ने उसे धोखा दिया करनाटक के दो वीरों की कहानी भारतिय स्वतंतृता संग्राम के इतिहास में बड़े सम्मान से लिखी गई है ये वीर थे हैदर अली और उसका बेटा टीपू सुल्तान हैदर अली एक मामूली फकीर का बेटा था हैदर अली ने बच्पन से ही घुरसवारी, निशानाबाजी, हथियार चलाना और लड़ाई के तौर तरीके सीख लिये थे बड़ा होकर हैदर अली मैसूर की फोच में भरती हो गया हैदर अली की वीरता और साहस ने कुछी समय में उसे मैसूर का प्रधान सेनपती बना दिया उस समय रियासत का प्रधान मंत्री एक मराठा सरदार खांडे राव था उसने मराठों से चुपचाप मिलकर मैसूर पर हमला करवा दिया इस युद्ध में हैदर अली ने विजय पाई और खांडे राव के विश्वाजगात का सब को पता चल गया मैसूर के महराजा ने प्रसन होकर हैदर अली को अपना प्रधान मंत्री बना लिया उधर अंग्रेज भला ये कैसे के सहिन कर सकते थे के हैदर अली की ताकत बढ़े उन्होंने हैदर अली से छेड़ छाड़ करनी शुरू कर दी करनाटक के कई किले खाली करवाए गए और उन्हें जीत लिया गया हैदर अली के बेटे फटे अली टीपू की उम्र उस समय अठारा वर्ष की थी तब भी अपने पिता के साथ युद्ध के मैदान में वो मौजूद रहता था करनाटक को अंग्रेजों से खाली कराने और उस पर अधिकार करने के बाद हैदर अली ने टीपू को पाँच हजार सेनिकों के साथ मदरास की और भेजा जहां अंग्रेजों का जमाफ था टीपू ने मदरास के किले से पाँच मील दूर सेन टॉमस की पहाड़ी पर गबजा कर लिया और आसपास के अंग्रेजी इलाके को अपने अधिन कर लिया इसके बाद कुछी दिनों बाद हैदर अली भी अपनी सेना लेकर मदरास की और बढ़ा मदरास में अंग्रेजों का क्या हाल हुआ इसका रोचक विवरण एक फ्रांसीसी इतिहासकार ने प्रस्तुत किया है वो लिखता है मदरास विजय के अफसर पर हैदर ने अंग्रेजों से कहकर मदरास के सेंट जॉज के किले के सदर फाटक पर एक चित्र बनवाया जिसमें हैदर एक शामियाने के नीचे तोपों के धिर पर बैठा है पीछे की ओर सेंट जॉज का किला है जिसकी फसील पर गवरणर और उसके अंग्रेज साथी घुटनों के बल बैठे हुए हैदर की ओर अपने हाथ बढ़ा रहे हैं अंग्रेज दूत, डूपले और बौशिया हैदर के सामने जमीन पर घुटने टेके बैठे हैं डूपले की नाक की जगे हाथी की सी सूंट बनी हुई है हैदर उसकी सूंट को पकड़े हुए हैं जिसमें से अशर्फियां खनाखन गिर रही हैं दूसरी और पराजित अंग्रेज सिनापती जनल स्मित संधी पत्र हाथ में लिये हुए अपने हाथ से अपनी तलवार के दो टुकड़े कर रहा है अंग्रेजों की इसहार का असर ये हुआ कि इंग्लिन में इस्ट इंडिया कमपनी के हिस्सों की दर गिर कर 40 प्रतिशत रह गई हैदर और टीपू की विज़े की खबरें पहुँचते ही इंग्लिन में कमपनी की साख गिरने लगी इसके बाद हैदर अली ने नाना फड़नवीज के साथ मिलकर जिस तरह अंग्रेजों को मात दी थी उससे अंग्रेज घबरा उठे थे लेकिन 6 दिसंबर 1782 की रात को हैदर अली की अचानक मृत्य हो गई जिससे नाना फड़नवीज की सारी आशाएं चूर चूर हो गई जबकि अंग्रेजों के लिए हैदर अली की मृत्यू वर्दान साबित हुई हैदर अली के बाद उसका बेटा टीपू सुल्तान करनाटक का शासक बना अंग्रेजों ने उसे भी चैन से न बैठने दिया उसको बदनाम किया उसके साथ धोखा किया और उसे युद्ध में उलज़ाय रखा लेकिन टीपू भी अंग्रेजों के लिए बड़ी दहशत था अंग्रेज उसके नाम से खौफ खाते थे किन्तुवंत में वो भी अपने ही लोगों के विश्वास खात का शिकार हुआ अपनी अंतिम सांस तक वो बहुत बहादुरी से लड़ा वो कहा करता था दो दिन शेर की तरह जीना जादा अच्छा है बजाए 200 वर्ष भेड की तरह जीने के श्रीरंग पट्टम स्थित टीपू की कब्र आज भी उसके साहस और वीरता के गुण गाती है हुआ झातляется शबुआ स्पया है भर यह भी उसे एक पादा कनाान्वें श्रš तरहां हिर ड़ींद eco